Hey guys welcome back my video. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं ocean is home survival को। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। सो गाइस गन बनाने के लिए मुझे पहले चाहिए बहुत सारा मेटल, और मैंने कल मेटल माइनिंग किया था और पिघलाया था। सो गाइस सारा मेटल इसी चिमनी में है, इसे निकालते हैं और हम मेटल को माइनिंग करने चलते हैं। सो चलिए आपको हम अब दिखाते हैं कितना सारा मेटल मैंने माइनिंग करके रखा हुआ है पिघला कर। देख लीजिए इतने सारे मेटल हैं मेरे पास, एक एक सौ तैंतीस मेटल हैं। सो अब हम चलते हैं और ज़्यादा मेटल माइनिंग करने। पहले हम थोड़ा सा पत्थर निकाल लेते हैं ताकि हम मेटल माइनिंग करने के लिए कुल्हाड़ी बना सकें। ओके, अब हम चलते थोड़ी सी लकड़ी काट लें ताकि एक न्यू कुल्हाड़ी बना सकें। और गाइस मैं ऐसे ही घूम रहा था मेटल हेरने के लिए, तभी मैं एक आइलैंड में पहुंचता हूं जो कि पानी से घिरा हुआ था। उसमें एक बहुत ऊंचाई पर एक घर था और आगे एक मशीन थी जिससे हमें अनलिमिटेड पेट्रोल मिल सकता है। सो गाइस चलेंगे हम उधर भी, आपको हम दिखाएंगे कहाँ पर है। अभी हम वीडियो को कट कर। ऑल राइट, मुझे मेटल मिल चुका है और इसे अब हम तोड़ते हैं। ओके, छः मेटल मिला, तीन और मिल गया और दो कॉपर मिला। नौ मेटल हो गए हैं और दो कॉपर। और हम आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा हम आगे और चलते हैं। ऑल राइट गाइस, मुझे आगे और मेटल दिख रहा है, इसे भी हम तोड़ते हैं। दो कॉपर मिला और मेटल मिल गया और स्टोन मिला। स्टोन की तो हमें ज़रूरत नहीं, मेटल बहुत ज़्यादा चाहिए। सो मेटल तो मिल चुका है, अब हम आगे और ढूंढते हैं और वीडियो को कट कर देते हैं। सो गाइस मुझे मेटल कहीं और नहीं मिला, सो हम घर आ चुके हैं। तो चलिए अब हम जो मेटल लाए हैं इसे हम पिघलाते हैं। इधर फ्यूल की जगह में हमें लकड़ी डालनी है। ओके, अब इसे स्टार्ट कर देते हैं, ये पिघलना स्टार्ट हो गया। उन्नीस मिनट में उन्नीस मेटल पिघलेगा। और गाइस आपको हम दिखाते हैं कितना ज़्यादा हमें टीन चाहिए एक गन बनाने के लिए। 140 टीन चाहिए एम पी फाइव गन बनाने के लिए। तो कोई बात नहीं, मेटल तो हमें बहुत सारा मिल जाएगा, बट हाँ ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। सो गाइस हम एक टर्निंग रैंक बना लेते हैं, रैक। सो चलिए हम पहले उसे भी बना लेते हैं, फिर उस आइलैंड में हम चलेंगे। इसके लिए मुझे बीस रॉप चाहिए। सो हमने रॉप तो बहुत सारी रखी हुई है, हम निकाल लेते हैं। इसमें नहीं है, इसमें है गाइस।
ऑल राइट, मैं इसे निकाल लेता हूँ, ज़्यादा नहीं निकालूँगा, सिर्फ बीस निकालूँगा जितने का हमें काम है। ओके, बीस बीस हो चुका है। अब इसे हम क्राफ्ट करते हैं और वीडियो को हम कट कर देते हैं क्योंकि ये एक मिनट में क्राफ्ट होगा। ओके, क्राफ्ट हो चुका है। हम इसे इधर ही लगा देते हैं, यहीं पर लगा देते हैं और इसे अब हम देखते हैं कैसे यूज़ करना है। सो चलिए, मेरे पास लेदर भी है, मैं लेदर लेकर आता हूँ और इधर देखते हैं इसे कैसे करना है। लेदर तो मैंने किसी बॉक्स में रखा हुआ है, देखते हैं किसमें। और ये देखिए सल्फर मैंने कितना सारा रखा हुआ है। ओके, हम लेदर उठा लेते हैं, किस वाले बॉक्स में है देखते हैं, इसमें है। सो हम सारा लेदर उठा लेते हैं और इधर आते हैं और इसे हम स्टार्ट क्राफ्ट कर देते हैं। तो ये होने लगा है क्राफ्ट, दो मिनट में एक लेदर क्राफ्ट होगा। तो चलिए अब हम आपको वो चीज़ दिखाते हैं जिसकी आपको इंतज़ार था। सो गाइस, मैं इधर एक बार आ चुका हूँ और अपने बोट से आया था, बट पता नहीं क्या हुआ, बोट में फ्यूल वगैरह सब था बट वो बंद पड़ गया और उधर ही रह गया। सो मैं उसका यूज़ भी अब नहीं कर सकता, वो आगे दिख रही है मेरी बोट और फ्यूल भी है अभी भी उसमें, बट वो किसी काम का नहीं है। सो चलिए हम अब दिखाते हैं पास से एकदम बोट को। पता नहीं क्यों बंद पड़ गई, मुझे तो पता ही नहीं, और उसमें कुछ है भी नहीं। फ्यूल बस डालने को ऑप्शन आता है बस, और बैठने का। ओके, हम बोट के पास पहुंच चुके हैं और आपको दिखाते हैं। इसमें मैं बैठा और देखिए मैं इसका कंट्रोलर ऊपर कर रहा हूँ, बट फिर भी ये स्टार्ट नहीं हो रहा। और देख लीजिए फ्यूल भी है इसमें, बट इसमें क्या हो गया मुझे पता नहीं। और मोड़ने से बस मुड़ जाएगा बस। सो अब चलते हैं हम आइलैंड की ओर और आपको दिखाते हैं। बस हम पहुंचने ही वाले हैं और वो टावर आपको दिखाते हैं, ये रहा वो टावर। सो हम इसके ऊपर अब चलते हैं और इसके ऊपर मुझे लूट भी मिली थी। चलिए हम ऊपर चलते हैं और दिखाते हैं। इसका गेट खोलते हैं और इधर से लूट मिलेगी ये, और एक और बॉक्स है जिसमें मिल दे मिलेगा लूट। तो ये रहा, इसमें भी बहुत सारा लूट मिल जाता है।
तो अब हम नीचे चलते हैं और वो मशीन आपको दिखाते हैं। और गाइस ये रही पेट्रोल वाली मशीन, इसी से मुझे अनलिमिटेड पेट्रोल मिलता है। सो पेट्रोल लेने के लिए हमें गेट गैसोलीन करना पड़ता है और 20 गैलन आ जाता है इसमें पेट्रोल। सो इसे उपयोग करने का ऐसा है और अनलिमिटेड फ्यूल है इसमें। ये रही पूरी मशीन। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।